दोस्तों जनवरी में अथिया सेटी संग साथ फेरे लेंगे केल राहूल किर्केटर को शादी की लीव के लिए मिली मंजूरी जल्दी ही बॉलीवूड के अन्ना सुनेल सेटी अपनी बेटी का करेंगे कन्यादान बोलीवुड एक्टरस अथिया सेटी और किर्केटर केल राहूल अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्ख्यों में बने वे हैं ऐसी खबरे हैं कि दूसरे को लंबे वक्त तक डेट करने के बाद कपल अपने रिष्टे को नए मुकाम तक पहुँचाने का फैसला कर रहा है राहूल की शादी को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया हैं जिसमें बताया जा रहा है कि केल राहूल ने BCCI से छुटिया ले ली है दरसल किर्केटर केल राहूल ने BCCI से व्यक्तिकत छुटियों की मांग की थी जिसके लिए बोड ने मंजूरी देती है राहूल ने अपनी परसनल छुट्टियों को जनवरी 2023 के लिए प्लान किया है राहूल के छुट्टियों की मंजूरी मिनले के बाद सोसल मीडिया पर यकिनन ये क्यास लगाई जा रहे हैं कि किर्केटर ने ये छुट्टिया अपनी शादी के लिए ही ली है वो अत्या सेटी से जनवरी 2023 में शादी करेंगे हाला कि कौन सितारी को उनकी शादी होगी ये बात अभी तक सामने नहीं आई है वहीं उससे पहले एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि सुनिल सेटी अपने खंडाला इस्तित बंगले में बेटी की शादी करेंगे जो के बेहत सही अंदाज में होगी दोनों के इस ग्रेंट बेडिंग में बोलीवूट से लेकर किर्केट जगतक की नामी हस्तिया सुमार होगी इस कपल की शादी से जुड़ी खबर सुन फैंस भी काफी एकसाइड़िट हो गए हैं वह रिपोर्ट में भी बता जा रहा है कि कपल ने अपने बेडिंग इस्पेसल आउटफिट भी फाइनल कर लिया है बता दे कि हाली में सुनिल सेटी एक इवेंट में पहुंचेते तब उन्हों ने अथिया और केल रहुल की शादी को लेकर अपनी चुपी तोड़ी थी जब मीडिया ने सुनिल सेटी से सवाल किया कि अथिया की शादी कब होगी तो इस बात पर सुनिल सेटी ने कहा था जल ही होगी वहीं इन दिनों सुनिल सेटी के खंडाला इस्तित बंगले में बेटी की शादी की तयारया काफी जोरू से चल रही है जहां नाम का बंग्डा सुनिल सेटी के दिल के पिहत करीब है इसमें 5 बेडरूम है सुनिल सेटी ने इस घर को डिजैन करने के लिए 5 साल का वक्त लगाया था वहीं आप इस बंगले में सुनिल सेटी अपनी बेटी को विदा करेंगे गोर तलब है कि अथिया और केल राहूल करीब करीब दिन साथ से एक दूसरे को डेट करें हैं दोनों को अक्सर कईमों को पर साथ देखा जाता है दोनों अक्सर एक दूसरे के लिए सोसल मीडिया पर अपने प्यार को इजहार करने से भी नहीं कतराते हैं वैसे शादी से पहले अतिया और केल राहूल एक साथ रह रहे हैं, दोनों हाली में अपने एक अपार्टमेंट में सिफ्ट हुए हैं, जो की बेंडरा में हैं, बहराल ऐसे में बस इंतजार है तो इन दोनों की शादी की सहनाईय बजने का